Hello guys, welcome back to our channel future study. Guys, इसमें देख सकते हैं आप BA program, BCom program, English honours, political honours and BCom honours, semester first and second as well regular NCWEB, जो आपका Environment Science है EVS, उसके जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन विथ आंसर बताने जा रहे हैं इस वीडियो में। तो ये सेमेस्टर फर्स्ट एंड सेकंड है, कुछ स्टूडेंट के पास फर्स्ट में है तो कुछ में सेकंड में ये सब्जेक्ट, तो ये दोनों सेमेस्टर के स्टूडेंट के लिए वीडियो है। देख सकते हैं गाइस, जो इसमें ये क्लास फोर है, इससे पहले भी हमने तीन क्लास बता चुकी है। अगर अभी तक आपने वो नहीं देखा तो देख लीजिएगा, आपको लिंक, प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो जो क्लास फोर में हमने लिया है यूनिट फाइव के टोटल इसमें फाइव क्वेश्चन लिए गए हैं गाइस, और फाइव क्वेश्चन में से ना या कहा जाए तो आपको टोटल एक क्वेश्चन लिया गया जिसमें से फाइव क्वेश्चन बनते हैं। देखिए कैसे पहले, और इसी में से आपके पेपर में आने वाला है सौ परसेंट। तो ये क्वेश्चन फर्स्ट है आपका, प्रदूषण क्या है, मतलब प्रदूषण का अर्थ बताना है, इसमें परिभाषा बतानी है, एंड पर्यावरण प्रदूषण के विभिन्न प्रकार, प्रभाव, कारण और उसके रोकने के उपाय, ये बताना है। तो ये आपको समझ में आ गया क्वेश्चन क्या है। अब इसके आंसर में आपको क्या लिखना है, तो वायु प्रदूषण, मृदा प्रदूषण, जल प्रदूषण, ध्वनि प्रदूषण, ये चार पॉइंट है। इसके अलावा भी काफ़ी पॉइंट होते हैं गाइस, हमने ओनली चार पॉइंटों को यहाँ लिया है। अब इसमें ना आपको पहले तो वायु प्रदूषण होता क्या है ये बताना है, फिर इसके प्रकार बताना है, फिर इसके प्रभाव बताना है, फिर इसको कैसे रोका जा सकता है ये बताना है इसमें, और इसी टाइप से इन चारों को Explain करना है, ठीक है। तो ये हुआ आपका मेन क्वेश्चन, ठीक है। और पेपर में ये वाले भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। देखिए मृदा प्रदूषण क्या है, मृदा प्रदूषण के प्रभाव, कारण तथा रोकने के उपायों का वर्णन कीजिए। जो इस क्वेश्चन में ना इन सभी को, इसमें एक क्वेश्चन बताया गया, लेकिन इसमें काफी बड़ा एक क्वेश्चन है और ये अलग-अलग से पूछा गया है, तो ये देख लीजिए। और नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, वायु प्रदूषण क्या है, वायु प्रदूषण के प्रभाव, कारण तथा वायु प्रदूषण को रोकने की, रोकने मतलब नियंत्रण करने के उपाय बताइए। और नेक्स्ट क्वेश्चन, जल प्रदूषण क्या है, जल प्रदूषण के प्रभाव, कारण, रोकने के उपायों का वर्णन कीजिए। ध्वनि प्रदूषण से आप क्या समझते हैं, ध्वनि प्रदूषण के प्रभाव, कारण, रोकने के उपायों का वर्णन कीजिए। तो देख सकते हैं टोटल फाइव क्वेश्चन है, यहाँ पर आंसर बताया गया। अगर आपके पास ये वाला क्वेश्चन आता है तो आपको इस सभी के बारे में लिखना है, ठीक है। अगर आपका अगर ये वाला क्वेश्चन आएगा ना इनमें से कोई सा भी, तो ये आपको इजी होगा। इसमें सिर्फ एक के बारे में लिखना है और उस वाले में चार के बारे में लिखना है, ठीक है। लेकिन आएगा सौ परसेंट है कि इसमें से क्वेश्चन आएगा आपके पेपर में, और ये क्वेश्चन आपका ये पंद्रह नंबर का होगा, कंफर्म है, ठीक है। तो ये हो गया आपका, तो क्वेश्चन हमने बता दिए इन पांचों में से क्वेश्चन अगर ये अलग से पूछे तो काफ़ी अच्छी बात है, अगर ये वाला क्वेश्चन आए तो सभी के बारे में आपको लिखना होगा थोड़ा थोड़ा सा, ठीक है। तो चलिए आपको हम आंसर बताते हैं इसका।
तो ये देख सकते हैं क्वेश्चन आपके सामने, पर्यावरण प्रदूषण अर्थ, प्रकार, प्रभाव, कारण तथा रोकने के उपाय। ठीक है, तो आंसर देखते हैं। पर्यावरण के किसी भी घटक में होने वाले अवांछनीय परिवर्तन जिससे जीव जगत पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है, प्रदूषण कहलाता है। प्रदूषण क्या है गाइस? जो जीव जगत होते हैं ना, उस पर जो भी प्रभाव पड़ता है वो प्रदूषण कहलाता है। पर्यावरण प्रदूषण में मानव की विकास प्रक्रिया, औद्योगिकरण, नगरीकरण आदि का महत्वपूर्ण योगदान है। और जो पर्यावरण प्रदूषण होते कैसे है, तो जो मानव का विका-, विकास करने का जो योगदान होता है और जो फैक्ट्रियाँ होती है, औद्योगिकरण होते हैं, नगरीयकरण होते हैं, इस सभी से प्रदूषण होता है। ठीक है, पर्यावरण घटकों के आधार पर पर्यावरणीय प्रदूषण को भी ध्वनि, जल, वायु एवं मृदा प्रदूषण आदि में बांटा गया है। तो देख सकते हैं इस चार के बारे में जो हमने बताया था, ध्वनि प्रदूषण, जल, वायु, मृदा आदि आदि, मतलब इसके अलावा भी और सारे पॉइंट हैं। ठीक है, तो आपको ये पता चल गया चार प्रकार के हमने बताया यहाँ। सभी जीव अपनी वृद्धि एवं विकास तथा अपने जीवन चक्र को चलाने के लिए संतुलित पर्यावरण पर निर्भर करते हैं। संतुलित पर्यावरण से तात्पर्य एक ऐसे पर्यावरण से है जिसमें घटक एवं निश्चित मात्रा में अनुपात में उपस्थित होते हैं, परंतु कभी-कभी मानवीय या अन्य कारणों से पर्यावरण में एक अथवा अनेक घटकों की मात्रा या तो आवश्यक से बहुत अधिक बढ़ जाती है अथवा पर्यावरण में हानिकारक घटक का प्रवेश हो जाता है। इस स्थिति में पर्यावरण दूषित हो जाता है तथा जीव समुदायों के जीवन किसी न किसी रूप से हानिकारक सिद्ध होते हैं। पर्यावरण में इन अनचाहे परिवर्तन को ही पर्यावरण प्रदूषण कहते हैं। तो देखिए पर्यावरण प्रदूषण क्या है, तो आपको ये समझ आ गया कि जो मानव जाति होती है, जो फैक्ट्रियाँ होती है, कारखाने, औद्योगिकरण, नगरीकरण, इन सबसे जो प्रदूषण होता है ना, उसे हम पर्यावरण प्रदूषण कहते हैं। जो मानव अपने विकास के लिए ना, आपको पता ही है कि अलग-अलग तरीके अपनाता रहता है, पद-, उन्हें प्रदूषण से मतलब नहीं होता, धुएं निकलते हैं फैक्ट्रियों से, गैसों से, औद्योगिकरण आने से, तो ये सभी प्रदूषण है। तो ये आपको पहले बताना। अब इसके प्रकार देखिए, पर्यावरणीय घटकों के आधार पर पर्यावरण प्रदूषण को भी मृदा, वायु, जल एवं ध्वनि प्रदूषण आदि में बांटा जाता है। अब यहाँ पर ना हम एक एक के बारे में बताएंगे, अगर ये क्वेश्चन आए मृदा के ऊपर तो ये लिख दीजिएगा, नहीं तो बाकी तो आपको क्वेश्चन पता ही है जैसा हमने अभी बताया था। मृदा के भौतिक, रासायनिक या जैविक गुणों में कोई भी ऐसा अवांछनीय परिवर्तन जिसका प्रभाव मानव पोषक तथा फसल उत्पादन या उत्पादकता पर पड़े और जिससे मृदा की गुणवत्ता तथा उपयोगिता नष्ट हो जाए, मृदा प्रदूषण कहलाती है। तो आपको मृदा प्रदूषण क्या होता है, जो जैविक और रासायनिक भौतिक गुण होते हैं ना, जो मान लीजिए जो खेती करते हैं किसान, उनके उत्पादन में कोई भी जो मिश्रित हो जाए, मिलावटी सामान उन्हें दिया जाए उत्पादन के लिए, तो उनके ना जो नुकसान होते हैं तो उसे ही कहते हैं मृदा प्रदूषण। उनके मिट्टी का उपजाऊ खत्म हो जाता है।
जैसे देख लीजिए यहाँ कुछ पॉइंट दिए हैं आपको, तांबा, कीटनाशक पदार्थ, रासायनिक उर्वरक और विषैली गैसें आदि प्रमुख मृदा प्रदूषण है। और जो इसके कारण में कि आपको ये पॉइंट दिए गए हैं तो ये देख सकते हैं इसके कारण है। तो इन्हीं सबसे ना जो मिट्टी है अपनी वो प्रदूषित होती जा रही है। अब इसके प्रभाव के बारे में देखते हैं। जो मृदा प्रदूषण के प्रभाव निम्नलिखित है। फर्स्ट है ये देखिए, मृदा प्रदूषण में से मृदा के भौतिक एवं रासायनिक गुण प्रभावित होते हैं और मिट्टी की उत्पादन क्षमता पर प्रभाव पड़ता है। कहीं कहीं लोग माल जाल से खेतों की सिंचाई करते हैं, जिससे मृदा में उपस्थित छिंदों की संख्या दिन दिनों दिन घटती जाती है और बाद में एक स्थिति ऐसी आती है कि भूमि की प्रकृति माल जाल उप, उपचार क्षमता पूरी तरह नष्ट हो जाती है। जब मृदा में प्रदूषित पदार्थों की मात्रा बढ़ जाती है तो वे जल स्रोतों में पहुंचकर उनमें लवणों तथा अन्य हानिकारक तत्वों की बढ़ा देते हैं। परिणाम स्वरूप ऐसे जल स्रोतों का जल जल पीने योग्य नहीं रहता। तो साफ सिंपल शब्दों में अगर कहा जाए ना तो जो ये जो भी मिलावटी सामान आपको दिखा जा रहा है, जो खे, खेती के लिए ना उसमें मिक्स मिक्स कर दिया जाता है, रासायनिक भौतिक जो भी उसमें दवाइयाँ डाली जाती है उसमें मिक्स करने से ना जो भूमि की उपजाऊ है वो ख़त्म हो जाती है। और जिसकी वजह से ये होता है कि वो हानिकारक पदार्थ की वजह से उनकी उपजाऊ ख़त्म होने से वो अपना प्रयोग नहीं कर पाते हैं, वो उसका विकास नहीं हो पाता, इसे प्रदूषण कहते हैं गाइस। और इसको रोकने के ना कुछ उपाय होते हैं, कुछ कारण, तो वो अभी हम बताएंगे। और जिससे ना ये जल पीने योग्य भी नहीं रहता इसकी वजह से। मृदा प्रदूषण के प्रमुख कारण, अब इसके कारण क्या है तो ये देखिए, असतत किसी गतिविधियाँ, मतलब असतत मतलब कि कभी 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 करते हैं कभी नहीं करते हैं, रोक रोक के करना, ये भी एक कारण है। औद्योगिक कचरा, अब कचरे कचरे की वजह से, क्योंकि खेतों में देखा जाता है कचरे फेंके जाते हैं जिससे मिट्टी उपजाऊ नहीं रहती। घरेलू कूड़ा कचरा, खुली जगह पर कूड़ा फेंकना, पॉलीथीन की थैलियाँ, प्लास्टिक के डिब्बे, अनियंत्रित पशुचार। मृदा प्रदूषण रोकने के उपाय। अब ये तो पहले आपको ये पता हो गया कि इसके कारण क्या है, किस किस वजह से होते हैं, मिट्टी क्यों नुकसान हो रही है, तो ये देख सकते हैं ये सब कारण है जो घर के कूड़े कचरे प्लास्टिक आदि जो हम रास्ते चलते कहीं भी फेंकते हुए चलते हैं, तो इन्हीं सब वजह से ये हो रही है। अब इसको रोकने के लिए हमें क्या-क्या कदम उठाने चाहिए ये देखिए। मृदा प्रदूषण रोकने के निम्नलिखित निम्न उपाय किए जा सकते हैं। कूड़े करकट के संग्रह, निष्कासन एवं निस्तारण की व्यवस्था।
कारखानों से निकलने वाले सीवेज जल को मृदा पर पहुँचने से पूर्व उपचारित करना। नगर पालिका और नगर निकायों द्वारा अपशिष्ट का उचित नियंत्रण, रासायनिक उर्वरकों का उपयोग अधिक न किया जाए, कि कीटनाशक, कवकनाशी एवं शंखानाशी आदि का का उपयोग कम से कम किया जाए। आम जनता को मृदा प्रदूषण के दुष्प्रभाव की जानकारी दी जाए। तो इसके रोकने के देख सकते हैं कुछ उपाय थे। कूड़े कचरे ना फैलाया जाए, जो कारखाने से धुएँ निकलते हैं उसको वहीं से रोक दिया जाए, उन्हें आगे ना बढ़ाया जाए, वायु में ना मिलाया जाए। और जो नगर पालिका होती है, निकाय होते हैं, उनको ये बताया जाए कि जो लोगों में जागरूकता फैलाया जाए कि ये प्रदूषण नहीं करना चाहिए। तो ये देख लीजिए। अब अब हम बात करते हैं हम वायु प्रदूषण की। तो वायु प्रदूषण के पहले ये देखिए वायु प्रदूषण होता क्या है। वायु गैसों का मिश्रण है और ये वायु में एक निश्चित मात्रा में पाई जाती है। जब मानव जनित स्रोतों से उत्पन्न बाहरी स्रोतों के वायु में मिलने से वायु की गुणवत्ता में ह्रास हो जाता है और ये जीव जंतु और पदार्थों के लिए हानिकारक हो जाती है, तो उसे वायु प्रदूषण कहते हैं। तो जो वायु प्रदूषण है गैसों का मिश्रण होता है और ये जो मानव जाति है ना उसके ऊपर ना इसकी बाहरी जो तत्व होती है उससे वायु में गुणवत्ता का ह्रास करती है, मतलब उसे नुकसान पहुंचाती है और जो जीव जंतु पर ना इसका बुरा प्रभाव पड़ता है, हानिकारक, और इसे वायु प्रदूषण कहते हैं। जो हवा में मिलकर जो भी प्रदूषण होते हैं उसे वायु प्रदूषण कहते हैं, ठीक है, उन्हें वायु प्रदूषण कहते हैं। Carbon dioxide, carbon mono, carbon di, sulphur oxide, nitrogen के क्लोरोसिन, अमोनिया, धूल आदि प्रमुख मानव जाति वायु प्रदूषण है। और कुछ वायु प्रदूषण के यहाँ नाम भी दिए गए हैं, जैसे कि आपको पता है कार्बन डाइऑक्साइड है, ऑक्सीजन है, नाइट्रोजन है, सल्फर है। तो ये सभी ना यहाँ कुछ लिखे पड़े हैं, देख लीजिए। ये सब मानव जाति को जो वायु प्रदूषण कहते हैं, जो मानव को नुकसान हो रहा है इनसे, ठीक है। अब वायु प्रदूषण के प्रभाव, प्रदूषित वायु के कारण सूर्य के प्रकाश की मात्रा में कमी आ जाती है, जिससे पौधों की प्रकाश संश्लेषण क्रिया प्रभावित होती है। इन्हें ना वायु प्रदूषण से पौधों को भी नुकसान हो रहा है, देख लीजिए। वायु प्रदूषण से मनुष्य का श्वसन तंत्र प्रभावित होता है और उसमें दम, ब्रोंकाइटिस, सिर दर्द, फेफड़े का फेफड़े का कैंसर, खांसी, आंखों में जलन, गले का दर्द, निमोनिया, हृदय रोग, उल्टी, जुकाम आदि रोग होते हो सकते हैं। जो वायु प्रदूषण है तो आपको पता है भूखा जो बुखार है, फीवर, सिर दर्द, फेफड़े में कैंसर, आंखों में जलन, गर्दन का दर्द होना, बाकी जितनी भी बीमारियां होती है ना, खांसी, ये सभी ना वायु प्रदूषण से होते हैं। अगर प्रदूषण हमारे अंदर जाता है तो इनसे हमारी ये बीमारियां उत्पन्न हो सकती है। ठीक है, वायु प्रदूषण क्षेत्रों में जब बरसात होती है तो वर्षा में विभिन्न प्रकार की गैसें विषैली पदार्थ घुलकर धरती पर आ जाते हैं, जिससे अम्ल वर्षा कह, कहा जाता है। अगर क्वेश्चन आपके पास पूछा जाए कि अम्ल वर्षा किसे कहते हैं तो आप ये देखिए यहाँ से आंसर लिखेंगे। वायु प्रदूषण के क्षेत्रों में जब बरसात होती है तो वर्षा में विभिन्न प्रकार की गैसें विषैली पदार्थ घुलकर धरती पर आ जाती है, जिसे अम्ल वर्षा कहते हैं। तो समझ आ गया, अगर शॉर्ट में क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपसे। वायु प्रदूषण के कारण, अब कारण देखिए क्या क्या कारण है इसके। बहनों में जीवाश्म ईंधन का दहन, फैक्ट्रियों से निकलने वाला धुआं, तो ये समझ में आ गया धुआं है। और जो कृषि कार्यों में कीटनाशक एवं जीवाश्म जीवाणुनाशी दवा का उपयोग, फर्नीचरों पर की जाने वाली पॉलिश और स्प्रे पेंट बनाने में उपयोग होने वाला विलायक। तो यहाँ तो कुछ पॉइंट है आपको देख सकते हैं। एक तो बहन, एक तो गाड़ी बस है, जीवाश्म ईंधन है, जो फैक्ट्रियाँ है, और कुछ किसी के है जो जीवा, और बाकी यहाँ फर्नीचर है जो इस पर पेंट पॉलिश किए जाते हैं, और कूड़े कचरे हैं का और बाकी नालियों में जो सफाई नहीं की जाती, इन सभी वजहों से ना जो वायु प्रदूषण होता है। अब इसको नियंत्रण करने के उपाय क्या होने चाहिए, तो पहले तो नागरिक नागरिक होते हैं उनमें जागरूकता लानी चाहिए और कूड़े कचरे को हर जगह नहीं फेंकनी चाहिए, प्लास्टिक को अलग और गीले कचरे को अलग रखना चाहिए। देखिए इसमें जो चिमनी के धुएं होते हैं उनकी जो होता है चिमनी उसकी ऊंचाई ज़्यादा रखनी चाहिए जिससे कि कम प्रदूषण हो। देखिए यहाँ पॉइंट दिए, इसे हम एक बार बता देते हैं आपको। उद्योगों की चिम, चिमनियों की ऊंचाई अधिक हो, कोयला तथा डीजल के इंजनों का उपयोग कम किया जाए, मोटर वाहनों के कार्बोरेटर की सफाई कर कार्बन मोनोऑक्साइड का उत्सर्जन कम किया जा सकता है, पेट्रोल का ईंधन के रूप में उपयोग किया जाए और पुराने वाहन के संचालन पर प्रतिबंध लगाया जाए, घरों में सौर ऊर्जा का उपयोग ज़्यादा किया जाए, यूरो मानकों का कड़ाई से पालन कराया जाए, ओजोन परत को क्षतिग्रस्त करने वाले क्लोरोफ्लोरोकार्बन के उत्पादन एवं उपयोग पर कटौती की जाए चाहिए, कारखानों की चिमनियों में बैग फिल्टर का उपयोग किया जाना चाहिए। तो आपको ये समझ में आ गया कुछ उपाय है, आप इसे बना के भी लिख सकते हैं अपने अकॉर्डिंग कि क्या क्या हो सकता है। तो इतना हार्ड ये पेपर नहीं है गाइस, इजी पेपर है, आप देख सकते हैं। इस आंसरों को तो आप बना के लिख सकते हैं अच्छे पॉइंट से। अब देखिए जल प्रदूषण, जल में निहित बाहरी पदार्थ जब जल के स्वाभाविक गुणों को इस प्रकार परिवर्तन कर देते हैं कि वह मानव स्वास्थ्य के लिए नुकसान संदेह हो जाए या उसकी उपयोगिता कम हो जाए तो इसे जल प्रदूषण कहलाता है। तो समझ गए गाइस, जो यहाँ पर आपको जल प्रदूषण का पता चल गया कि नुकसान से होता है। और बाकी जो देखिए आगे पॉइंट है, जो वस्तुएँ पदार्थ जल की शुद्धता एवं गुणों को नष्ट करते हैं उसे वे वायु प्रदूषण होते हैं। पहली बात तो ये कि जो जल को नष्ट करता है उसे क्या कहते हैं, तो उसे वायु प्रदूषण कहते हैं। वायु प्रदूषण से ही जल को नष्ट किया जाता है, ठीक है। और यहाँ पर आपको बताया था कि जो जल के नुकसान होने का जो होता है मानव स्वास्थ्य के लिए नुकसानदायक होता है, क्योंकि जो जल में निहित बाहरी पदार्थ होते हैं, जो पदार्थ बाहर के होते हैं जैसे वायु प्रदूषण हो गया और भी प्रदूषण हो गए, वो सभी। जल प्रदूषण के प्रभाव, और प्रभाव क्या क्या है इसके ये देखिए। प्रदूषित जल में शैवाल तेजी से पुष्टिपुट होने लगता है और कुछ विशेष प्रकार के पौधों को छोड़कर शेष नष्ट हो जाते हैं। जो जल प्रदूषण है ना गाइस, देखिए उसमें एक जो पानी होता है उसमें अगर कोई भी बाहर की वायु मिल जाती है जैसे विषैले जहर इस टाइप के कुछ भी, तो जो उसके उसकी वजह से ना पौधों को सबसे ज़्यादा नुकसान होता है। अगर उन्हें पानी नहीं दिया जाएगा अच्छा सा तो वो अपना ग्रो नहीं कर सकते। दूषित जल में कोई भी अधिकता होने से सूर्य का प्रकाश गहराई तक नहीं पहुंच पाता, जिससे जलीय पौधे की प्रकाश संश्लेषण क्रिया और उसकी वृद्धि प्रभावित होती है। अगर जल में जल प्रदूषण होगा ना, जिसकी वजह से ना जो सूर्य का प्रकाश होता है, जिसकी वजह से पौधों में वृद्धि होती है, तो वो उन्हें अच्छे से प्राप्त नहीं हो सकता। इस वाले पॉइंट का मतलब है। नेक्स्ट पॉइंट देखिए, दूषित जल को पीने से पशु पक्षी को तरह तरह की बीमारियां हो जाती है। ये एक तो बीमारियां होती है पशु पक्षी को इस, और लेकिन यहाँ पर आप एक पॉइंट और भी लिख सकते हैं, इससे मानव जाति को भी नुकसान होता है। प्रदूषित जल से मानव में पोलियो हैज, यहाँ देख सकते हैं कुछ बीमारियों के नाम लिखे हैं, बुखार, वायरल फीवर आदि बीमारियां फैलती है। तो देख सकते हैं जो मानव को भी बीमारियां होती है, पशु पक्षी को भी होती है, बीमारियां हो जाती है, ठीक है। तो ये आपको समझ में आ गया। जल अगर हम प्रदूषित जो जल होता है वो पिएंगे प्रदूषण वाला, तो उससे क्या होगा नुकसान। अब ये देखिए इसका स्रोत, जल प्रदूषण के स्रोत अथवा कारण, कारण पूछा जाए आपसे या स्रोत पूछा जाए, एक ही चीज होता है दोनों। घर घरेलू कूड़े कचरे का जल में बहाया जाना अथवा फेंका जाना। पहला कारण ये है कि जो घर के कूड़े कचरे होते हैं आप देखते हैं जल में, नदियों में फेंक देते हैं, आजू बाजू नालियों में फेंक देते हैं, जिसकी वजह से होता है।
दोषपूर्ण कृषि पद्धतियों के कारण मृदा क्षरण, उर्वरकों के उपयोग में निरंतर वृद्धि, उद्योगों आदि द्वारा भारी मात्रा में अवशिष्ट अवशिष्ट पदार्थ जल स्रोतों तथा तथा नदियों एवं जलाशयों में बहाए जाना, समुद्र के किनारे स्थित तेल की कुएँ में लीकेज हो जाने से होने वाला तेल प्रदूषण। नदियों के किनारे ना जो कुएँ होते हैं वो तेल के होते हैं, तो उसमें लीकेज हो जाता है जिसकी वजह से भी प्रदूषण होता है। और एक चीज़ और है गाइस, अगर नदियों में आप देखा जाए ना कि जो आपका पूजा पाठ का सामान होता है वो फेंका जाता है, और जो पशु पक्षी होते हैं ना वो नहाए जाते हैं और वहाँ कपड़े धोए जाते हैं, जिस सबसे ना ये प्रदूषण होता है, जल प्रदूषण। यहाँ नीचे लिखा है, ये देख लीजिए, यहाँ पर लिखा था आपका साबुन लगाकर नहाना, कपड़े धोना, ये सभी काम ना नहीं करना चाहिए हमें नदियों में, जिसकी वजह से प्रदूषण को हमें रोका जा सकता है। तो यहाँ आप देखते हैं रोकने के उपाय। जल स्रोतों के पास गंदगी फैलाना, साबुन लगाकर नहाना तथा कपड़े धोने पर प्रतिबंध हो, इन पर रोक लगाई जानी चाहिए। पशुओं के नदी, तालाब आदि के में नहाने पर प्रतिबंध, सभी प्रकार का अवशिष्ट तथा अवशिष्ट युग को नदियों, तालाब तथा अन्य जल स्रोतों में बहने वाला प्रतिबंध पर प्रतिबंध। मतलब जल मतलब नदी में ना कुछ भी फेंकना अलाउ नहीं होना चाहिए, और ना ही किसी व्यक्ति को नहाने की इजाज़त दी जाए। जैसे पशु पक्षी, साबुन और ये क्या कहते हैं आपको कपड़े धोने, ये सब कुछ भी नहीं होना चाहिए। सब पर प्रतिबंध कानून होनी चाहिए, जिसकी वजह से हम ये प्रदूषण को रोक सकते हैं। ठीक है। उर्वरकों तथा कीटनाशकों का उपयोग आवश्यक अनुसार ही हो। प्रदूषण जल को प्राकृतिक जल स्रोतों में गिरने से पूर्व उसमें शैवाल की कुछ जातियों एवं जल कृषि के पौधों को उगाकर प्रदूषित जल को शुद्ध करना। कुछ ये पौधे होते हैं इसे अगर हम लगाएंगे ना तो जिसकी वजह से ना जो प्रदूषण प्रदूषित जल होता है उसे शुद्ध बनाया जा सकता है। ऐसी मछलियों को जलाशयों में छोड़ा जाना चाहिए जो मच्छरों के अंडे, लार्वा, जलीय खरपतवार का क्षरण करती है। कुछ मछलियाँ इस टाइप की होती है ना जो कीड़े मकोड़े अंडे मच्छरों के होते हैं ना, उन्हें अपने अंदर पचा लेते हैं, जिससे प्रदूषण नहीं होता है। कछुओं को नदी एवं जलाशयों में छोड़ा जाना चाहिए। जन जागरूकता को बढ़ावा देना चाहिए, तो जन जागरूकता को भी बढ़ावा देना चाहिए कि लोगों में। अब देखिए लास्ट पॉइंट है आपका ध्वनि प्रदूषण। इस वीडियो को देखने के बाद कंप्लीट आपके फाइव क्वेश्चन हो जाएंगे। इन फाइव क्वेश्चन में से ना एक या दो क्वेश्चन कंफर्म है, सौ परसेंट जो आएंगे। अब मर्जी आपकी, आप इस वीडियो को पूरा देख रहे हैं या नहीं देख रहे हैं।
उच्च तीव्रता वाली ध्वनि को शोर कहते हैं, जो सबसे मतलब ऊंच मतलब ऊँची आवाज़ में जो ध्वनि बनती है उस बजाते हैं उसे शोर कहते हैं। वायुमंडल में अवांछनीय ध्वनि की मौजूदगी या शोर को ही ध्वनि प्रदूषण कहा जाता है। शोर से मनुष्य में अशांति तथा बेचैनी बेचैनी उत्पन्न होती है। ध्वनि की सामान्य मापन इकाई डेसिबल कहलाती है, ठीक है। तो आपको पता चल गया शोर होता है, जो शोर को ही ध्वनि प्रदूषण कहते हैं। अब इसके प्रभाव क्या है, तो देखिए, जिन मजदूरों को अधिक शोर में काम करना होता है वे हृदय रोग, शारीरिक रक्तचाप आदि अनेक रोगों से ग्रस्त हो जाते हैं। जो फैक्ट्रियों में मजदूर होते हैं उन्हें शोर शराबे वाली कंपनियों में काम करने से ना उनका शारीरिक जो रोग पैदा हो जाते हैं गाइस, उसमें उनके जो हृदय में रोग हो जाता है, तो ज़्यादा शोर शराबे वाली फैक्ट्रियों में कभी भी काम नहीं करना चाहिए। विस्फोटों तथा सैनिक बमों की आलोचना उच्च ध्वनि से गर्भवती महिला में गर्भपात भी हो सकता है। लगातार शोर में रहने वाली महिलाओं के नवजात शिशुओं में विकृति उत्पन्न हो सकती है। और जो महिलाएँ होती हैं उनके बेबी होते हैं छोटे-छोटे, जो उनके पेट में ही रहते हैं, उनसे काफ़ी सारी ना उनको जो बीमारियाँ उत्पन्न हो सकती है अगर वो ज़्यादा शोर शराबे में रहे और ज़्यादा शोर सुने तो, ठीक है। तो ये कारण है, ये ये इसके जो प्रभाव थे। अब इसके कारण देखिए, इसे हमें रोकना होगा। पहले कारण देखिए फिर इसका रोकने का उपाय बताते हैं। ध्वनि प्रदूषण के प्रमुख कारण निम्नलिखित है। मोटर वाहनों से उत्पन्न होने वाला शोर, वायु यासो मोटर वाहनों व रेलगाड़ियों तथा उनकी सीटें से होने वाला शोर, सीटी, लाउड स्पीकर है, म्यूजिक सिस्टम से होने वाला शोर, कारखानों में मशीनों से होने वाला शोर। तो समझ में आ गया आपको, जो लाउड स्पीकर होते हैं और एक होता है आपका होता है मोटर गाड़ियों से जो सीटी निकलती है, हॉर्न बजते हैं, वो शोर हो गया। और म्यूजिक का शोर हो गया, आप देख सकते हैं डीजे बजा के आजू बाजू के आपके पड़ोसी है डीजे बजा के आजकल कुछ ज़्यादा ही सुनते हैं, ये नहीं देखते इतना सुने कि जो अपने घर में ही आवाज़ रही, बाहरों को भी सुनाना ज़रूरी होता है उनके लिए आज की डेट में। तो ये सब कम किया जाना चाहिए। ध्वनि प्रदूषण रोकने के उपाय, अब रोकने के उपाय देखिए। अधिक शोर उत्पन्न करने वाले वाहनों पर प्रतिबंध, प्रतिबंध लगा दिया जाए कि वो नहीं चला पाएँगे। मोटर से इंजनों तथा अन्य शोर उत्पन्न करने वाली मशीनों के संचालन में सुधार, इन्हें सुधार किया जाए। उद्योगों को शहरी तथा आवासीय बस्तियों से बाहर स्थापित करना, जो फैक्ट्री होते हैं उन्हें ना बस्तियों में स्थापित नहीं करना चाहिए काम खान, क्योंकि उससे ना काफ़ी ज़्यादा जो वहाँ के माहौल होता है, वहाँ के लोग होते हैं, उन्हें प्रॉब्लम होती है। उद्योगों के क्षमी को कन फल अथवा कनबंधक प्रदान करना, वाहनों के साइलेंसर की समय समय पर जांच करना, बैंड बाजों, लाउड स्पीकर एवं नारेबाजी पर उचित प्रतिबंध। जो बैंड बाजे होते हैं जो शादियों में चलते हैं, लाउड स्पीकर तो इन सब पर ना रोक लगानी चाहिए, लिमिट में इनका यूज किया जाना चाहिए, जिससे लिमिट में यूज करेंगे तो इन्हें पर्यावरण प्रदूषण इनसे कम किया जा सकता है। तो यहाँ हमने आपको बता दिया इस क्वेश्चन का कंप्लीट आंसर कि प्रदूषण क्या होता है, उसके कारण क्या होते हैं, प्रकार क्या होते हैं, प्रभाव क्या होते हैं, उसको रोका कैसे जा सकता है, सभी कुछ बता दिए पांचों क्वेश्चन का आंसर। अगर आपसे ये वाला क्वेश्चन पूछा जाए तो आपको ये सारा आंसर लिखना है। अगर आपसे इनमें से कोई भी पूछा जाए तो सिर्फ इन्हीं के बारे में लिखना है, सब कुछ लिखने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, तो वीडियो को कर दीजिएगा शेयर और लाइक ज़रूर कीजिएगा गाइस, बहुत मेहनत लगती है ये वीडियो बनाने में, आपको लगता होगा कि ऐसे ही बन जाती है। ठीक है गाइस, तो वीडियो को शेयर कीजिए और टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिएगा। Thank you.